Hello everyone, good morning and welcome to SSC exams by Exampur. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की इस बहुत ही खूबसूरत सुबह में। त्योहार का मौसम है, है ना। आ, दिवाली की तैयारियां बिल्कुल खत्म हो चुकी है, दिवाली का सेलिब्रेशन तैयार हो चुका है स्टार्ट। तो इसी सेलिब्रेशन में है ना, हम ये ना करें कि सेलिब्रेशन के चक्कर में पढ़ना ही भूल जाए। पढ़ाई भी अपनी जगह पे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए थोड़ा वक्त जो पढ़ाई को देना है वो भी देना है और साथ में सेलिब्रेट भी करना है। सो पहले तो हैप्पी दिवाली आप सभी को, और स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्या करने वाले हैं आज हम? आज हम करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का मुआयना कि किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं पूछे जाते हैं। कल भी हमने एक सीरीज की थी, आज उसी सीरीज में ये सेकंड पार्ट है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के पेपर को सॉल्व करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जानना कि पिछले सालों में किस तरह के क्वेश्चंस को पूछा गया है, क्या लेवल रहा है, ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, तो इसीलिए लेकर आए आपके लिए प्रीवियस ईयर सीरीज में सेकंड पार्ट। चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। क्वेश्चंस आपके सामने होंगे, आपको आंसर इनका करते जाना है जल्दी जल्दी से। देख लीजिए, मैंने जो क्वेश्चंस लिए हुए हैं थर्टीन अगस्त के हैं, बट ये शिफ्ट टू के हैं। इसके पहले जो हमने किया था वो हमने किया था शिफ्ट कौन सा वन का क्वेश्चन। अभी जो हम करने वाले हैं वो शिफ्ट टू का क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। क्या लिखा हुआ है? Select the most appropriate antonym of the given word. Antonym यानी क्या होता है? ऑपोजिट, है ना। क्या बताना है आपको? इसका उल्टा, विरुद्धार्थी, विलो, विलोम शब्द, विरोधी शब्द, ये बताना है आपको। ठीक है, तो क्या दिया हुआ है वर्ड यहाँ पे आपके सामने दिया हुआ है होप। होप एक बहुत ही पॉजिटिव वर्ड है ना। होप एक पॉजिटिव वर्ड है, इसको बोल रहा है कि इसका उल्टा बताओ। सिंपल सी बात है, ये पॉजिटिव है तो उल्टा क्या होगा इसका? नेगेटिव होगा। चलिए देखते हैं कितने लोग इसको बना पाते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन मेथड से जाएंगे तो बहुत ही जल्दी बन जाएगा। साथ में होप तो एक बहुत ही सिंपल सा आसान सा वर्ड है, सभी को पता है होप आशा का उल्टा होगा निराशा, है ना। कोई नेगेटिव वर्ड ही होगा। क्या होगा भाई? चेंज, चांस होगा, करेज होगा, डाउट होगा या ऑप्टिमिज्म होगा। पॉजिटिव वर्ड का उल्टा नेगेटिव होगा तो उस हिसाब से ऑप्टिमिज्म तो आप हटा दो। ऑप्टिमिज्म यानी क्या होता है? आशावादी होना, है ना, आशावादी होना, तो ये आप यहां से हटा दो। पॉजिटिव अप्रोच रखना, पॉजिटिव चीजें देखना, तो ये होता है आपका गड़बड़। अब उसके बाद देखते हैं करेज मतलब होता है साहस, साहस होना नेगेटिव तो नहीं है, तो ये भी हटा दो। चांस मिलना, मौका, ये भी नेगेटिव नहीं होता, इसका कोई कनेक्शन नहीं है होप से, उल्टा बताना है, है ना। तो क्या हो जाएगा? डाउट। होप यानी एक तरह से आशा होना, डाउट यानी कि नेगेटिव चीज है। डाउट होना अच्छी चीज होती है क्या? नहीं ना। तो डाउट एक ही वर्ड दिख रहा है यहाँ पे ऑप्शन में जो कि नेगेटिव है और वही आपका आंसर हो जाएगा, है ना। आपको ये नहीं बोलना इसका मतलब आशा होता है तो निराशा, तो कुछ डिजेक्शन होना था होना था या कुछ ऐसा डिसअपॉइंटमेंट ऐसा वर्ड होना था। आपको ये नहीं देखना है, जो ऑप्शन में अवेलेबल वर्ड्स है उनमें से क्या फिट होगा यही आपका आंसर होगा। तो होप का उल्टा हो जाएगा डाउट, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया आपका तीसरा। ठीक है जी, बात समझ में आ गई सभी को, क्लियर हुआ? इसी तरीके से आप ही को सॉल्व करना है आगे। चलिए फटाफट से आ जाइए, बुला लीजिए बाकी साथियों को, लाइक करिए सेशन को, शेयर भी कर दीजिए, बुला लाइए उन सभी को। ठीक है, चलो जी, select the option that can be used as one word substitute for the given group of words. ठीक है, एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूट की बात कर रहा है, अनेक शब्दों के एक शब्द क्या हो जाएगा? अ सेल्फ गवर्निंग कंट्री और रीजन। एक ऐसी कंट्री या एक ऐसा रीजन जो कि क्या है, सेल्फ गवर्निंग है, उसको क्या बोलेंगे? डेमोक्रेसी, मोनार्की, ऑटोनॉमी या एनार्की, क्या बोला जाएगा भाई? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार पढ़ चुके हैं। क्रेसी वाले वर्ड्स होते हैं, शासन को बताते हैं, गवर्नमेंट को बताते हैं, उन्हीं में से ये वर्ड्स हैं। जल्दी से बताएंगे क्या आंसर होना चाहिए। ये बहुत आसान है, सभी से आना चाहिए आंसर, सभी से उम्मीद है इसकी आंसर की। जल्दी से फटाफट से बता दे भाई। शुरुआत में ही ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए इजी इजी, तो कॉन्फिडेंस बिल्कुल एकदम टॉप पे पहुंच जाएगा, एकदम हाइट पे ना, कि चलो बढ़िया है, क्वेश्चंस बन रहे हैं, मतलब अब हमसे क्वेश्चंस बनने लगेंगे, कॉन्फिडेंस गेन हो जाता है ऐसे क्वेश्चन से, राइट। चलिए जी, सेल्फ लिखा है, सेल्फ गवर्निंग, जो खुद गवर्न करती है ना, खुद गवर्न मतलब सेल्फ का क्या मतलब होता है, जैसे हम कहते हैं ना गाड़ी में ये सेल्फ स्टार्ट है, सेल्फ यानी क्या होता है, ऑटो मोड पे, सेल्फ मोड पे, है ना। तो पहली बात तो डेमोक्रेसी तो होगा नहीं फॉर श्योर, क्योंकि ये तो प्रजातंत्र होता है। डेम जो है रूट है, डेम रूट का मतलब होता है पीपल, इसका मतलब होता है पीपल, तो यहाँ तो लोगों की सरकार होती है, तो ये तो बिल्कुल होगा नहीं। क्रेसी यानी शासन होता है, गवर्नमेंट होता है, हटा दिया हमने। मोनार्की मतलब मोनो, मोनो या मोनार्की, तो ये सिंगल पर्सन की जो गवर्नमेंट होगी, सिंगल रूलर जहां पे होगा उसको बोलेंगे सिंगल रूलर, एक ही रूलर जो है, है ना, तो ये नहीं होगा। एनार्की तो अराजकता होती है, एनार्की मतलब जहां पर अराजकता है, ये तो आंसर ही नहीं होगा आपका, है ना, अराजकता, तो ये तो जहां पे सरकार को तो बहुत ही क्रिटिसाइज किया जाता है, है ना, तो अराजकता है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। आपका जो आंसर होगा वो होगा ये थर्ड, ऑटोनॉमी, ऑटो है ना, सेल्फ से रिलेट कर सकते हैं आप इसको, सेल्फ या ऑटो, ये एक दूसरे से रिलेट होते हैं। यहां पर आपका आंसर हो जाएगा ऑटोनॉमी। ठीक है, बात समझ में आई। सेल्फ गवर्निंग जो कंट्री होती है या रीजन होता है उसको कहते हैं ऑटोनॉमी। ठीक है, ऑटोनॉमस वर्ड सुना होगा, खुद से ही है ना, किसी और का शासन नहीं, खुद से ही गवर्न कर होना, ये है आपका यहाँ पे आंसर। अगला सवाल देखते हैं। ये सारे के सारे शिफ्ट टू में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, कल जो हमने किए थे वो शिफ्ट वन के थे। ठीक है, चलिए यहाँ पे क्या करना है, select the option that expresses the given sentence in passive voice. ठीक है, पैसिव वॉइस में जिसको बताएगा क्या करना है। The sun rays burned my face, है ना, एक्टिव में दिया हुआ है, कन्वर्ट करना है पैसिव में। जब हम एक्टिव से पैसिव में कन्वर्जन करते हैं तो आपको एक बात का बहुत अच्छे से ध्यान देना है कि आप कभी भी टेंस को चेंज नहीं करेंगे, नो चेंज इन टेंस, है ना। टेंस जो एक्टिव का होगा वही पैसिव का होगा। दूसरी बात, वर्ब का थर्ड फॉर्म तो फॉर श्योर आना ही आना है। दो चीजें बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि वॉइस का चेंज हो रहा है एक्टिव से पैसिव, तो वहां पे चेंज टेंस में कभी भी नहीं होगा, no change in the tense. ये बात बिल्कुल गांठ बांध लेना, इससे फिर आपके कभी भी क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। ठीक है, चलिए जी, my sun, the sun rays burned my face, यहाँ पे है वर्ब का सेकेंड फॉर्म, मतलब ये पास्ट टेंस है, सिंपल पास्ट टेंस में यूज किया गया है, तो पास्ट को कभी हम प्रेजेंट तो नहीं बनाएंगे, प्रेजेंट नहीं बनाएंगे तो ये इज हट गया, ये भी इज हट गया, हैज भी हट गया क्योंकि ये भी प्रेजेंट परफेक्ट में आता है। प्रेजेंट का तो नामो निशान नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो दिया है वो पास्ट में दिया है। ठीक है, तो ये अगर पास्ट में है तो यहाँ पे आपका जो आंसर होगा वो ये होगा, my face was burned by the sun rays. ठीक है, my face was burned by the sun rays, तो वॉज आ गया यहाँ पे, करेक्ट है आंसर, पास्ट को हमने पास्ट में कर दिया। ठीक है जी, fourth is the correct answer. कितना आसान था। चलिए जी, अगला सवाल है, क्या करना है इसमें, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का क्वेश्चन है। इसमें आपका जो दिया हुआ है क्वेश्चन वो ये है, a place where coins, medals और टोकन्स आर मेड। एक ऐसी प्लेस जहां पर सिक्के बनते हैं, मेडल्स बनते हैं या टोकन्स बनते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, किस नाम से एड्रेस करते हैं। जल्दी से बताएंगे, फटाक से अपना आंसर बताएंगे। बहुत आसान है ये टर्म्स, आप लोगों ने बहुत बारी सुनी होगी। चलिए जी <clears throat> जल्दी से बताएंगे जी, क्विकली, फटाफट से बोलो इसका आंसर क्या होना चाहिए आपके हिसाब से। हाँ जी, <coughs> क्या आंसर होगा भाई? A place where coins, medals और टोकन्स आर मेड, एक ऐसी प्लेस जहां पर सिक्के बनते हैं, मेडल्स बनते हैं, टोकन्स बनते हैं। सेम, यहाँ पे देखा जाए ऑप्शन को एलिमिनेट करें तो ऐसी जगह को कास्टिंग तो बोलेंगे नहीं। कास्टिंग तो जहाँ पे मतलब जैसे हीरो हीरोइन की कास्टिंग होना किसी मूवी के लिए, प्ले के लिए, वो कास्टिंग होता है, कास्ट करना, ये बिल्कुल हटा दो आप, है ना, कास्टिंग का मतलब ही नहीं है यहाँ पे, है ना। मिल जो होती है ये राइस मिल हो गई और किसी चीज की मिल हो गई, तो मिल में कॉइन्स बनते हैं क्या? नहीं बनते हैं, ये भी हटा दो। कोई वर्कशॉप होती है क्या कॉइन बनने की? कॉइन बनने की कोई वर्कशॉप नहीं होती है, है ना, तो ये भी आप हटा दो। जहां पे कॉइन्स बनते हैं उसको कहते हैं मिंट, और उसको हिंदी में क्या कहते हैं? टकसाल। क्या कहते हैं इसको हिंदी में? हम इसको कहते हैं टकसाल। ठीक है जी, बात समझ में आई, क्लियर हुआ अच्छे से?
समझ में आया सभी को? तो ये है इसका मतलब, जहां पर मेडल्स बनते हैं, टोकन्स बनते हैं, कॉइन्स बनते हैं, वो होता है मिंट। ठीक है, चलिए अगला सवाल ये रहा। यहाँ पे क्या देखना है, the following sentence has been divided, has been split into four segments, है ना। Identify the segment that contains the grammatical error. जहां पे एरर है, गलती है, वो पार्ट बताना है आपको। The wood cutter felled some trees with hardly many effort at all. अब इसको डिवाइड कर दिया यहाँ पे चार पार्ट्स में, है ना। एरर तो है इसमें क्योंकि नो एरर का ऑप्शन आपके पास दिया नहीं है। Many effort at all, some trees with hardly the wood cutter felled. क्या हो जाएगा गड़बड़ इसमें? बहुत आसान है, क्वेश्चन पढ़ते ही ना कुछ लग रहा है कि ये तो गड़बड़ है, पढ़कर ही समझ में आ रहा है कुछ। जल्दी से बताएंगे कितने लोग इसको सही आंसर कर सकते हैं सारे के सारे। भाई सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलो, फटाफट से एक बार लाइक कर दो सेशन को और शेयर भी कर दो, है ना। इतने छोटा सा टास्क है, कोई टाइम भी नहीं लगता, बस फटाफट से खुद ही आकर कर दिया करो। क्या हो जाएगा आंसर यहाँ पे? देखो द वुड कटर फेल्ड, आपको अगर लग रहा है कि फेल का फेल्ड कैसे होगा, तो ये वाला फेल दूसरा है, है ना, ये पेड़ को गिराने वाला है, है ना, तो ये वाला फेल्ड बिल्कुल we to form पे सही दिया हुआ है। फॉल, फेल, फॉलन वाला वो चीजें दूसरी होती हैं, ये फेल्ड का मतलब अलग है, है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, वुड कटर जो लकड़हारा है उसने गिराया, कुछ ट्रीज को गिराया, सम ट्रीज को गिराया, मतलब कुछ पेड़ों को गिराया। With hardly many effort at, अब वो लकड़हारा है, उसका काम ही पेड़ों को गिराना है अगर, तो उसको वो काम करने में एफर्ट लगेगा क्या ज्यादा? नहीं ना। आप और हम करेंगे तो शायद बहुत एफर्ट लगेगा, बट अगर वो करेगा तो क्या एफर्ट ज्यादा लगेगा? नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए, with some trees with hardly many नहीं होगा, हार्डली एनी। हार्डली जो वर्ड होता है ये नेगेटिव वर्ड है, है ना, ये एक नेगेटिव वर्ड है, बताता है हार्डली मतलब ना के बराबर, उसके जो एफर्ट्स थे वो कैसे लगे, ना के बराबर एफर्ट्स। तो हार्डली के साथ मैनी तो कहीं से नहीं आएगा, है ना, ये हार्डली के साथ मैनी कहीं पर भी नहीं आएगा। गलत ये नहीं है, गलत ये है, हार्डली के साथ मैनी नहीं एनी आएगा, हार्डली एनी एफर्ट, उसको कुछ एफर्ट लगाने ही नहीं पड़े। ठीक है, क्या हो जाएगा, मैनी को रिप्लेस करके वहां पर एनी लगाया जाएगा, मतलब जो गड़बड़ है वो है फर्स्ट पार्ट में। ठीक है, समझ में आई बात, क्लियर हुआ सभी को? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। ठीक है, तो यहाँ पर जो गड़बड़ थी फर्स्ट पार्ट में थी। अगला सवाल ये रहा, बट अगले सवाल से पहले आपको बता दें जो हम आपके लिए लेकर आए हैं सरप्राइज, और वो क्या है, दिवाली का मौका है, त्योहारों का टाइम है, है ना। तो घर पे सब कहते हैं ना कि खर्च तो बहुत हो रहा है, खर्च मतलब मिठाइयाँ लानी है, ये लेना है, नए कपड़े लेने हैं, सबको गिफ्ट देना है, इन सारी चीज़ों का खर्चा बहुत होता है। और आप लोग क्या है, हमारे स्टूडेंट है, अभी तो अर्न कर नहीं रहे हैं, तो इन सारी बातों का ध्यान रखा है हमने। और दिवाली जो खुशी बांटने का मौका है, इसी मौके पे हम आपके साथ एक खुशी बांट रहे हैं, और वो खुशी क्या है, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट देकर। ठीक है, और वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट क्या मिल रहा है आपको यहाँ पे, वो मिल रहा है आपको कि आपको हर कोर्स जो यहाँ पर है, है ना, आपके exampur के एप्लीकेशन पे जितने भी पेड कोर्सेज हैं, सारे के सारे पेड कोर्सेज में आपको डिस्काउंट मिल रहा है पचहत्तर परसेंट का। बहुत बड़ी बात है ये, आप सोचिए, बहुत बड़ी बात है कि हमको भी अपनी कंपनी रन करनी है, कॉस्ट लगती है, बहुत कुछ लगता है, बट उस उस सब के बावजूद भी आपको अगर हम अपने कोर्सेज में 75% का डिस्काउंट दे रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। और इसका मतलब ये नहीं कि क्वालिटी जो है वो गिर जाएगी, क्वालिटी बिल्कुल वैसे ही रहेगी क्योंकि हम आपका अच्छा भविष्य चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, दिवाली 75 ये आपका कूपन कोड है, ये आपको अप्लाई करना है। और ये जैसे ही अप्लाई किया तो जितने भी पेड कोर्सेज हैं सब में जिसकी फीस हज़ार है उसकी टू टू फिफ्टी हो जाएगी। आप सेवेंटी फाइव परसेंट माइनस कर देंगे उसमें कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी रुपी, है ना। तो ये सब में एप्लीकेबल है। जो आपके मित्र हैं, सखा हैं, बंधु हैं, रिलेटिव्स हैं, जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं, है ना, उन सभी तक ये चीज पहुंचा दो और उनको भी कह दो कि अगर लेना है तो टाइम बहुत कम है, 27 अक्टूबर, ध्यान से देखिए 27 अक्टूबर तक ही ये ऑफर आपके पास में वैलिड है, उसके बाद नहीं रहेगा। उसके बाद जितनी फीस लगती है उतनी ही लगेगी। तो मौका बहुत कम टाइम तक का है, फटाफट से मोबाइल उठाइए और इसको खरीदना चालू कर दीजिए। जो जो कोर्सेस आपको खरीदने हैं, कोई दिक्कत है, कोई दुविधा है, कोई बात करनी है, कुछ टेक्निकल इशू आ रहा है तो आपके सामने यूट्यूब में टिकर में फोन नंबर रन करता है, उस फोन नंबर पे कॉल करिए, पता करिए, आपकी समस्या का समाधान मिल जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा 27 अक्टूबर, बस इतने तक ही आपको ये ऑफर वैलिड है, उसके बाद नहीं मिलेगा। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, फटाक से ग्रैब कर लीजिए, ठीक है जी। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं फटाफट से। ये रहा आपका अगला सवाल, ठीक है। देखिए क्या है ये, सेलेक्ट द मोस्ट अप्रोप्रिएट, क्या लिखा हुआ है, meaning of the following idiom, ठीक है। Select the most appropriate meaning of the following idiom, यहाँ पे लिखा है इस मुहावरे का मतलब बताना है। क्या बताना है इस मुहावरे का आपको मतलब बताना है। To take a chill pill का क्या मतलब होगा, बहुत आसान है, कई बार आप लोगों ने बोला होगा, सुना होगा, ऑप्शन भी दिया है, ऑप्शन की मदद से बताइए कि आंसर क्या होगा जल्दी से। To take a chill pill क्या मतलब होगा जी इसका, मुझे पता है सभी को पता होगा ये, है ना, बहुत बहुत बारी यूज होने वाली टर्म्स है, ऐसा नहीं कि कुछ बहुत ही ज्यादा ऐसा कुछ सुन रहे हैं जो कभी नहीं सुना। टेक अ चिल पिल सुना है आप लोगों ने। आ to gulp a tablet for a cold, cold है, सर्दी है इसलिए टैबलेट लेना, बिल्कुल नहीं, है ना। पिल लिखा है तो मतलब टैबलेट होगा, बिल्कुल नहीं। मुहावरे का मतलब कभी भी लिटरली मतलब नहीं होता है ना। टू ड्रिंक कोल्ड वाटर, बिल्कुल नहीं, चिल लिखा है तो कोल्ड आ गया, बिल्कुल नहीं। टू काम डाउन, रिलैक्स करना, या फिर to ask a doctor for medication, simple सी बात है, लेना देना मेडिसिन से है ही नहीं इसका। ये कैंसिल, ये कैंसिल, पानी पीने से भी मतलब नहीं है इसका। इसका मतलब होता है टू काम डाउन, रिलैक्स करना, काम डाउन करना, ठीक है। बात आ गई समझ में, क्लियर हो गई बात। To take a chill pill यानी क्या हो जाएगा, टू काम डाउन, ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया। चलो जी आगे चलते हैं अगले सवाल पे, और ये रहा अगला सवाल आपका, एंटोनिम बताना है जो पूछा है इस वर्ड का, प्यूट्रीफाई, है ना, प्यूट्रीफाई, इसका एंटोनिम क्या होगा। देखो वो ट्रिक जो मैंने आपको बताई है, है ना, और हम 5000 वोकैब्स की सीरीज जो रन कर रहे हैं उसमें मैंने आपको एंटोनिम और सिनोनिम की ट्रिक बताई हुई है। उसमें क्या है कि आपको अगर एंटोनिम पूछेगा तो ऑप्शन में सिनोनिम्स दे देगा, आपको अगर सिनोनिम पूछेगा तो ऑप्शन में एंटोनिम दे देगा। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, ऑड वन आउट को निकालो, क्या क्या है भाई।
प्यूट्रीफाई का उल्टा, डिस्ट्रॉय, कंटामिनेट, कंबाइन, डीकम्पोज। क्या इसमें कुछ ऐसा है जो एक साथ आ, मतलब एक, एक से ज्यादा वर्ड्स है जो सेम मीनिंग बता रहे हैं? क्या ऐसा कुछ है यहाँ पे? देखो ध्यान से, पता करो भाई क्या हो जाएगा आंसर इसका। क्विकली देखो क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय करना, कंटामिनेट करना, डीकम्पोज करना। कंटामिनेट और डीकम्पोज आपको नहीं लगता सेम तरह के वर्ड्स हैं, है ना? किसी चीज को डीकम्पोज कर रहे हैं, कंटामिनेट गंदा कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तो वन और आपका टू और आपका फोर, ये तीनों एक बकेट में आ सकता है। इसका उल्टा जो हो जाएगा प्यूट्रीफाई का वो होगा कंबाइन, मतलब है थर्ड आंसर आपका। ऑड वन आउट निकालना होता है, एंटोनिम सिनोनिम देखिए घबराना नहीं बल्कि खुश हो जाना, क्योंकि आपको एग्जाम में इस तरह का ही क्वेश्चन आएगा। देख सकते हैं एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ऑड वन आउट को निकालो। और मैंने आपको जो टेक्निक बताई, एंटो पूछेगा सिनोनिम दे देगा, सिनोनिम पूछेगा एंटोनिम दे देगा, और साथ में दो वर्ड ऐसे देगा जिसकी मीनिंग सेम होती है, है ना, तो आपको उन्हीं को बस हटाना है। बहुत बढ़िया आंसर मिल गया इसका। अगला सवाल ये रहा, क्या करना है, नो इंप्रूवमेंट वाला क्वेश्चन है। Select the option that will improve the underlined part of the given sentence. In case no improvement is needed select no improvement required. ठीक है, नो इंप्रूवमेंट अगर होगी तो सेलेक्ट करना है वही। Fierce competition against restaurant has has driven up the prices. ठीक है, जो कंपटीशन है बहुत ही फियर्स है रेस्टोरेंट मतलब की बात करें तो, तो इसकी वजह से क्या है, प्राइजेस बढ़ गए हैं, ये सेंटेंस कह रहा है। क्या ये अगेंस्ट जो लिखा है वो सही है? फियर्स कंपटीशन अगेंस्ट रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट के खिलाफ है, अगेंस्ट है, या कुछ और है? अलोंग आएगा या नो इंप्रूवमेंट आएगा या अमंग आएगा या थ्रू आएगा? क्या आना चाहिए भाई यहाँ पे, क्या आना चाहिए answer? Fierce competition against restaurant या फिर होगा fierce competition among restaurant. Along भी नहीं होगा, खिलाफ भी नहीं होगा, है ना, थ्रू भी नहीं होगा। यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाना चाहिए, यहाँ होगा अमंग, मतलब जो रेस्टोरेंट है, है ना, जो ये रेस्टोरेंट्स हैं बहुत सारे, उनके बीच में, तो एक की बात तो नहीं कर रहे हैं हम, दो की बात भी नहीं कर रहे हैं हम, तो दो से ज्यादा की ही बात कर रहे हैं। तो दो से ज्यादा की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अमंग आएगा। अपने आपस में ही जो उनके बीच में कॉम्पिटिशन है वो बहुत ही तगड़ा है, फियर्स है, इसीलिए क्या हो गया, प्राइसेस जो है वो बढ़ गए, has driven up the prices. ठीक है, अब आपको ये लगेगा कि यहाँ पे रेस्टोरेंट्स दिया हुआ है, फिर यहाँ पे हैज क्यों आया है, क्योंकि ये हैज रेस्टोरेंट के लिए नहीं है, फियर्स कंपटीशन के लिए है। ये है सब्जेक्ट, है ना, और ये सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है। अगर आपको डाउट आ रहा था तो, है ना, तो ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसके साथ में सिंगुलर वर्ब ही आएगा और वहां पर हैज बिल्कुल सही है। रेस्टोरेंट को देख के आपको नहीं लगाना है यहाँ पे हैव। ठीक है, चलो जी बहुत बढ़िया। अगला सवाल ये रहा।
क्या लिखा है, सेलेक्ट मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन जो अंडरलाइंड है, है ना, to substitute the underlined segment in the given sentence. If no substitution is required then no substitution required आपको आंसर करना है, ठीक है। वही क्वेश्चन है, उस तरीके का ही है। Can you give me so many examples of subordinate clause? The teacher asked the class. Teacher ने क्लास से पूछा कि क्या आप मुझे, है ना, ये तो उल्टा हो गया, टीचर्स बच्चे पूछते हैं क्लॉजेस के बारे में या टीचर पूछ रही हैं, चलो ठीक है बढ़िया। Can you give me so many examples of subordinate clauses? क्या ये पूछने में सही लग रहा है? सो मेनी एग्जाम्पल्स मतलब can you give me some examples बोलते समझ में आता, can you give me so many examples तो नहीं होगा, है ना, पढ़ के समझ में आ रहा है। अभी देखो क्या ऑप्शन है हमारे पास में, नो सब्स्टिट्यूशन तो हमें नहीं लगता, सब्स्टिट्यूशन की तो जरूरत है इसको। Some many examples, some many examples, some भी है मैनी भी है एक साथ, some few examples, few negative, some positive, एक साथ कैसे आ गया, ठीक है। सम मोर एग्जाम्पल्स ऑफ, क्या ये बोल सकते हैं हम, कैन यू गिव मी कुछ और एग्जाम्पल, तो, तो कुछ और के लिए क्या हो जाएगा, हम यूज करेंगे सम मोर एग्जाम्पल्स, ठीक है। Can you give me some more examples of subordinate clause, तो यहाँ पे हो जाएगा fourth is the correct answer, ये हो जाएगा सम मोर एग्जाम्पल्स, ठीक है जी। समझ में आई बात, क्लियर हुआ सभी को? हाँ डन है, बहुत बढ़िया, ये आपका हो गया आंसर। अगला सवाल ये रहा, ठीक है। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिया है the following sentence has been divided into four parts, है ना। One of them may contain an error, select the part that contains the error from the given options, if you don't find any error mark no error as your answer, ठीक है। अगर गड़बड़ है तो बताएंगे, नहीं है तो बताएंगे, ठीक है। The river appears to have got its name from the town nearby, ये आपका क्वेश्चन है, इसको डिवाइड किया गया, देख लीजिए चार पार्ट्स में डिवाइडेड है, वन टू थ्री फोर। कौन से पार्ट में गड़बड़ है ये बताइए, वन टू थ्री में बेसिकली, है ना। चलिए बताइए, बहुत इजी क्वेश्चन है, कोशिश करिए। The river appears to have appears to have got its name from the town nearby. River का जो नाम है ऐसा लगता है कि जो पास में गांव है या पास में जो टाउन है वहां से लिया गया है, ठीक है। तो river, the river appears to be, appears verb one first form singular verb one, ठीक है। टू हैव है ना, यहाँ पे ये किस तरह से हो गया, इन्फिनेटिव की तरह से। To have got its name, its मतलब ये रिवर के लिए है, है ना, its name from the nearby, from the town nearby, जो बगल में टाउन है, नियर बाय टाउन है, वहां से इसका नेम लिया गया है, ऐसा लगता है, ठीक है। तो ये जो सवाल है ना, इसमें कोई भी ग्रामेटिकल गड़बड़ नहीं है। तीसरा करेक्ट आंसर है, क्योंकि जो दिया है उसमें पूरा सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, कहीं पर कोई गुंजाइश ही नहीं है एरर होने की, ठीक है जी। समझ में आई बात, क्लियर हुआ? चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं और ये रहा हमारा अगला सवाल। Select the most appropriate option.
To fill in the blank for, ये भी SSC cgl 2021 में आया हुआ शिफ्ट टू का क्वेश्चन है, फिलर का क्वेश्चन है, फिल इन द ब्लैंक बताना है क्या होगा भाई यहाँ पे। Help from relatives dash him in difficult times, है ना, क्या हुआ भाई? Help from relatives, approved him, supported him, allowed him या पास्ड हिम। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। ये सिचुएशन आप लोगों ने फेस की होगी या देखा होगा, बहुत ही सिंपल सा है, बताएंगे आंसर क्या होगा जल्दी से, फटाफट से बताएंगे भाई क्या आंसर होना चाहिए यहाँ पे, क्या आंसर होना चाहिए जल्दी से बताएंगे सारे के सारे। <clears throat> जितने लोग क्लास में प्रेजेंट है सारे के सारे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे सभी से आंसर चाहिए भाई, सभी से आंसर चाहिए, ठीक है। क्या आंसर होगा? बहुत सिंपल है, क्वेश्चन का कॉन्टेक्स्ट समझो। कभी भी फिलर्स करते हैं हम तो आपको क्या देखना है कि कॉन्टेक्स्ट क्या है, वो सेंटेंस जो है कहना क्या चाह रहा है, है ना, उसके हिसाब से ही आप वहां पे क्या लगाएंगे, जो ये वर्ब्स दिए हुए हैं ना उसके हिसाब से ही लगाएंगे, ठीक है। तो ये क्या होगा जल्दी से देखो, help from relatives dash him in difficult times, है ना। अप्रूव किया उसको, अप्रूव किया क्यों बोला जाएगा भाई, किस चीज के लिए अप्रूव किया, ये तो बिल्कुल इरेलीवेंट ऑप्शन हो गया। बस उसको डिफिकल्ट टाइम्स में हेल्प की जरूरत थी तो अप्रूवल की तो बात ही नहीं आती है, है ना। कॉन्टेक्स्ट समझना इसलिए इंपॉर्टेंट है। हेल्प फ्रॉम रिलेटिव्स ने उसको अलाउ किया, क्या कुछ अलाउ किया हिम इन डिफिकल्ट टाइम्स में कुछ करने को अलाउ किया, परमिशन दी, ये भी नहीं आएगा बिल्कुल भी, है ना। अब आपके पास बचता है supported and passed, help from relatives passed him in difficult times, मतलब कोई एग्जाम नहीं था, उसका टाइम डिफिकल्ट था, डिफिकल्ट टाइम पे उसको चाहिए था सपोर्ट, है ना, तो सपोर्ट किया उसको, क्या हो जाएगा, help from relatives supported him in difficult times, जो उसके रिलेटिव्स ने हेल्प की उसके डिफिकल्ट टाइम्स में, वो यू नो सपोर्ट किया, उन्होंने हेल्प जो थी वो उनको उसको सपोर्ट की तरह काम किया, ठीक है, supported him in difficult times में उसकी हेल्प किया, तो ये उसके लिए क्या जाएगा, यहाँ पे जो आंसर होगा ये सपोर्टेड होगा, है ना। हेल्प दूसरों से मिली तो उसका डिफिकल्ट टाइम अच्छे से निकल गया, ठीक है जी, बहुत बढ़िया कॉन्टेक्स्ट में समझा हमने यहाँ पे। अगला सवाल है सिनोनिम बताना, सेम मतलब बताना किस चीज का भाई, डेडिकेटेड का। ये तो बहुत आसान है, ये सारे के सारे बताएंगे, जल्दी से क्विकली आंसर करेंगे, सभी का आंसर आना चाहिए इसमें। क्या क्या वर्ड्स दिए हुए हैं, टीडियस है, बोरिंग है, ड्रेरी है या कमिटेड है। ऑड वन आउट निकालो। और वैसे भी ये बहुत ही सिंपल सा वर्ड है, डेडिकेटेड का मतलब तो समझते हैं आप लोग, समर्पित, है ना, तो उसका मतलब क्या होगा यहाँ पे, सारे के सारे सभी ने बताना है, ये बहुत आसान है, इसमें तो हेल्प की जरूरत ही नहीं है आपको, कुछ भी समझाने की जरूरत ही नहीं है। क्विकली जल्दी से जल्दी से क्या हो जाएगा भाई? डेडिकेटेड मतलब यहाँ पे जो समर्पित है, है ना, डेडिकेटेड मतलब जो समर्पित है किसी काम के लिए। जैसे आप लोग हैं क्या समर्पित अपने एग्जाम के लिए, अपनी पढ़ाई के लिए, है ना आप लोग भी? तो डेडिकेटेड है। डेडिकेटेड का सिनोनिम क्या होगा? पहले हम क्या करते हैं, ऑड वन आउट को हटाते हैं। बोरिंग होगा क्या? बिल्कुल नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। Dreary and tedious, tedious, dreary and boring, ये तीनों का मतलब एक ही होता है। बहुत ही डल, नीरस, एकदम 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 ज्यादा बोरिंग, बोरिंग को बोरिंग ही बोलेंगे, ठीक है। सो टीडियस हो गया, बोरिंग हो गया, ये सब एक ही जगह, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं ना। टीडियस, बोरिंग और ड्रेरी एक ही एक ही साइड पे आएगा। कमिटेड इज द वर्ड, है ना, मतलब इसमें सोचने की जरूरत है ही नहीं, सेकेंड्स में बनने वाला क्वेश्चन है। डेडिकेटेड का मतलब हो जाएगा committed. Fourth is the correct answer. मिला आंसर? बहुत ही आसान था। अगर ऐसे क्वेश्चन देखो cgl में आया क्वेश्चन है गाइज, cgl में ऐसा क्वेश्चन आया मतलब आप सोच सकते हैं कि थोड़ी सी अगर मेहनत कर ली आप लोगों ने, है ना, थोड़ा सा ध्यान फोकस से पढ़ लिया, जो टीचर्स बोल रहे हैं वो कर लिया आपने, तो आपको कोई रोक सकता है cgl का पेपर निकालने से? बिल्कुल नहीं, है ना। तो हम तो यही उम्मीद करेंगे कि आप बात माने और प्रैक्टिस थोड़ी करें अच्छे से, है ना, हमारे साथ साथ। और पेड कोर्सेज तो आपके पास है ही, है ना। अगर बिल्कुल जीरो से हीरो तक का सफर तय करना है तो वो तो आना पड़ेगा फिर पेड कोर्सेज में, है ना। चलिए जी, ईडियम पूछा है, select the most appropriate meaning of the given idiom. Idiom क्या है? टू वॉक ऑन एयर, है ना। वॉक ऑन एयर का क्या मतलब होगा ये भी आप लोग बता देंगे, बहुत आसान है by the way. To be completely free, to feel very depressed, to be very rich या टू बी वेरी हैप्पी। बहुत सिंपल है, थोड़ा सा ध्यान से सोचेंगे आंसर बन, बन जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ही ध्यान से सोचें। To walk on the air, to walk on the air, हवे में चलना, है ना, ऐसा इसका मतलब लिटरली निकलता है, बट आपको लिटरल मतलब नहीं देखना है। क्या मुहावरे का मतलब, मुहावरे का कभी भी वो मतलब नहीं होता जो लगता है, as in word to word मतलब नहीं होता है ना। To walk on the air, to be completely free, to feel very depressed होगा क्या, या रिच होगा, या हैप्पी होगा? जल्दी से सारे के सारे बताएंगे मुझे आंसर इसका क्या होना चाहिए। हाँ <coughs> क्विकली जल्दी से। To walk on the air का पहला तो मतलब ये डिप्रेस्ड तो बिल्कुल नहीं होगा, डिप्रेशन से तो कोई लेना देना इसका है नहीं, है ना। फ्री होगा, रिच होगा, हैप्पी होगा। To be completely free, free किस चीज से फ्री भाई? टू वॉक ऑन एयर मतलब फ्री होना, ये भी नहीं है। अब देखिए to be very rich, rich होना या हैप्पी होना, अभी क्या मतलब होगा? हवा में उड़ने वाला बिहेवियर, या फिर कोई जब हवा में उड़ रहा है मतलब वो क्या है, बहुत ही लाइट है, बहुत ही खुश है, है ना। वैसा वाला हवा में नहीं उड़ना कि रियलिटी पता नहीं है, ठीक है। तो to be very happy is the correct one, है ना। फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है।
ठीक है, बात आ गई समझ में। फोर्थ क्या है इसका करेक्ट आंसर है to walk on the air मतलब होता है टू बी वेरी हैप्पी। ठीक है, वेरी गुड। चलिए जी अगला सवाल ये था, जिनको नहीं पता है वो सीखे कि इसका मतलब क्या होता है। ठीक है, क्या बोला है, select the most appropriate option to fill in the blank. Blank को फिल करना है, फिलर का क्वेश्चन है। The interviewer asked Gautam, interviewer ने गौतम से पूछा, can you tell me what your dash in life are. Interviewer ने जब पूछा तो क्या पूछा उससे कि तुम्हारे लाइफ में क्या क्या है। Can you tell me what your dash in life are. Frivolities, trivialities, determinations या एस्पिरेशन। मुझे पता है यहाँ बहुत लोग गड़बड़ भी करने वाले हैं और सही भी करने वाले हैं। जल्दी से ऑप्शन देखिए और आंसर बताइए फटाफट से क्या होगा इसका आंसर। इंटरव्यूअर पूछ रहा है कि आपके लाइफ में डैश क्या है, तो डैश क्या है भाई? फ्रिवॉलिटीज हैं, ट्रिवियलिटीज हैं, डिटर्मिनेशंस हैं या एस्पिरेशंस हैं। दो वर्ड हो सकता है आपको लगे कि ये क्या है, इसका क्या मतलब है, बट दो वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें आपको कंफ्यूजन हो सकती है। तो पहले आपका आंसर आना चाहिए, फिर मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। कोशिश करिए, बनाइए। पहले दो को एलिमिनेट तो कर दीजिए, कौन से दो हैं जो बिल्कुल इररेलेवेंट लग रहे हैं, बिल्कुल नहीं आएंगे, है ना, और कौन से दो में कंफ्यूजन हो रहा है। तो कंप्यूटर महाशय फिफ्टी फिफ्टी सेलेक्ट करें, फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन लेंगे यहाँ पे, यस चलो लेते हैं, है ना। तो फिफ्टी फिफ्टी के ऑप्शन में आपको ये लग रहा होगा, है ना, ये दोनों जो है इन दोनों में से कुछ आएगा, या तो डिटर्मिनेशंस पूछ, इंटरव्यूअर पूछ रहा है ना गौतम से, तो क्या पूछेगा वो, एस्पिरेशंस या डिटर्मिनेशंस, इन दोनों में से कोई बात पूछेगा कि आप क्या एस्पिरेशंस हैं आपके या क्या डिटर्मिनेशंस हैं आपके। फ्रिवोलिटीज और ट्रिवियलिटीज तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि फ्रिवोलिटीज का क्या मतलब होता है, सिली बिहेवियर, है ना, फ्रिवोलिटीज यानी सिली बिहेवियर की बात कर रहे हैं, तो ये तो होगा नहीं, मूर्खतापन बिहेवियर की तो बात करेगा नहीं, सिली चीजों की तो बात करेगा नहीं इंटरव्यूअर। ट्रिवियलिटीज मतलब थिंग्स ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, है ना, थिंग्स ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, ठीक है, थिंग्स ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, या जिसको हम कहते हैं तुच्छ चीजें, है ना, जिनको हम कहते हैं तुच्छ चीजें जो महत्व की नहीं होती, है ना, तुच्छ चीजें जो ज्यादा काम की नहीं है, है ना, ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, ठीक है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। अभी देखो ये दो तो बिल्कुल हट गए। अब देखो यहाँ पे can you tell me what your aspirations are, determination की बात नहीं करेगा वो, है ना। डिटर्मिनेशन मतलब आपकी किसी चीज को लेके एकदम अडिग होना, है ना, आप डिटरमाइंड है कि इस बार SSC cgl निकाल के रहेंगे, इतनी बार सारी वैकेंसी आई हुई है, बहुत अच्छा मौका है, तो अभी आप बिल्कुल अडिग है, डिटरमिन्ड है, एकदम आपने ठान रखा है कि इस बार तो निकाल के रहना, तो उसको कहते हैं डिटर्मिनेशन, एस्पिरेशन, क्या एस्पायर करते हैं, क्या एम है आपका, है ना, लाइफ में आपको चाहिए क्या, एस्पिरेशन क्या है आपकी, तो वो आपका जो आंसर है यहाँ पे क्या होगा, फोर्थ होगा। एस्पिरेशन पूछेगा वो, डिटर्मिनेशन नहीं पूछेगा। डिटर्मिनेशन थी तभी तो वहां पे इंटरव्यू के सामने बैठे है ना। चलो बात समझ में आई, अभी क्लियर हुआ सभी को कि इसमें आंसर क्या आएगा। दो वर्ड्स भी सीखे हमने, फ्रिवॉलिटीज मतलब सिली चीजों को बोला जाएगा, सिली बिहेवियर को, और ट्रिवियलिटीज वो भी लिटिल इंपॉर्टेंस की तुच्छ चीजों को कहा जाता है। ठीक है जी, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। ये रहा आपका अगला सवाल, और अगला सवाल क्या है, ये ये है क्लोज टेस्ट। ठीक है, ये है आपका क्लोज टेस्ट, और क्लोज टेस्ट में क्या करने वाले हैं आज हम, क्या होता है पहले क्लोज टेस्ट ये समझो, है ना। एक पैराग्राफ आपको दिया होगा, है ना, एक पैराग्राफ में कुछ ब्लैंक, कुछ खाली स्थान दिए होंगे, है ना, और उन एक एक ब्लैंक के लिए आपके पास में चार चार ऑप्शन दिया होता है, जैसा कि यहाँ पे दिया है, है ना। अब आपको क्या करना है, पहले पैराग्राफ को थोड़ा सा कर्सरी व्यू में पढ़ लेना है कि किसके बारे में है ये। उसके बाद आपको एक एक लाइन जहां जहां ब्लैंक है वहां देखना है कि जो उस ब्लैंक में उन चार दिए हुए वर्ड्स में से कौन सा फिट होगा। ऐसे ही आपको मतलब एक पजल होती है ना, जिग्सॉ पजल जिसको कहते हैं, कुछ कुछ चीजें हटी हुई हैं उनको आपको जोड़ना है। तो यहाँ पे वही कुछ ब्लैंक है जहाँ पे वर्ड्स को फिट करना है, कौन सा फिट होगा ये बताना है। क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल SSC एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, है ना। हमने कल जो क्वेश्चंस किए थे उसमें हमने पैराजम्बल का क्वेश्चन किया था, इसमें आ गया आपका क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन। चलिए बनाते हैं फटाफट से, ठीक है। ये देखिए क्या हो जाएगा, है ना। In the following passage some words have been deleted, fill in the blanks with the help of the alternatives given. Select the most appropriate option for the blank, for each blank, है ना। ये आया आपके 4 मार्च के पेपर में जो 2020 में हुआ था, शिफ्ट 1 का, है ना। तो 2020 का क्वेश्चन है, देखते हैं कि क्या आएगा, किसके बारे में बोला हुआ है। पैराग्राफ बड़ा छोटा सा है। A stitch in time saves 9, ये तो बात हो गई आपकी एक कहावत है ना, ये कहावत है। तो इस कहावत से स्टार्ट हो रहा है, मतलब ये कोई ना कोई मॉरल स्टोरी है, कोई ना कोई मॉरल बात बोल रहा है इसमें, है ना। अब वो क्या होगी मॉरल बात यहाँ पे देखते हैं। हाँ, stitch in time saves 9 मतलब समय पे किया हुआ एक काम आपके बाद में बहुत वक्त को बचाता है, है ना, बाद में वो बहुत काम आता है। तो दिस वाइज सेइंग, सेइंग है ये कहावत है, है ना। क्या कहते हैं, सेइंग होता है इसको हम, और क्या कहते हैं, कहावत है आपकी, एडेज कहते हैं इसको, है ना, एडेज, है ना। तो सजेस्ट, ये जो कहावत है ये सजेस्ट करती है that an dash action taken on time to rectify an error rules dash the possibility of accumulation of such errors and future dash. अभी देखो यहां से यहां तक एक ही सेंटेंस है ये, है ना। अब एक ही सेंटेंस दिया है, तीन ब्लैंक एक ही सेंटेंस में दे दिए गए हैं। अब आपको इसलिए यहाँ तक पढ़ा मैंने ताकि, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, थर्ड में क्या आएगा ये टू से लिंक्ड होता है, टू में क्या आएगा ये फर्स्ट से लिंक्ड होता है, तो इसलिए मैंने ये पूरा सेंटेंस को पढ़ा है। यहाँ पे एन लिखा हुआ है, ये कहीं ना कहीं हिंट है आपको। आप देखते हैं यहाँ पे सुपरफिशियल, रॉन्ग, ऑपोजिट और अप्रोप्रिएट, इनमें से हम दो ऑप्शंस को हटा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एन लिखा हुआ है और एन हम कहाँ लगाते हैं, जिन वर्ड्स का साउंड वॉवेल होगा।
है ना, वॉवेल साउंड के पहले ही हम एन लगाते हैं। तो सुपरफिशियल का साउंड तो वॉवेल नहीं है, है ना, रॉन्ग का साउंड तो वॉवेल नहीं है, ऑपोजिट और अप्रोप्रिएट दिया हुआ है। अब इन दोनों में से क्या आएगा यहाँ पे? This wise saying suggests that an dash action, an opposite action बोलेंगे, उल्टा विरोधी एक्शन, ऑपोजिट तो उल्टा होता है, तो क्या उल्टे एक्शन की बात करेंगे हम? ये तो सेइंग इतनी अच्छी है कि समय पे किया गया कोई काम, कोई गलती अगर हम कर लेते हैं, समय पर कोई हम अच्छा काम कर लेते हैं, समय पर समय रहते कोई काम कर लिया, तो आगे चल के हमसे जो है आ, वो हेल्प ही करता है, है ना। तो अभी ये जो सेइंग इतनी अच्छी, तो उसमें क्या ये ऑपोजिट मीनिंग आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी। हमारे पास ऑप्शन एक ही बचता है, ये हो जाएगा अप्रोप्रिएट, उचित, है ना। A stitch in time saves nine. This wise saying suggests that an appropriate action taken on time to rectify मतलब करेक्ट करना, ठीक करना, an error, rules dash. हम यहाँ पे देखते हैं क्या आएगा। यहाँ पहले में क्या आ गया, फोर्थ है, ये अप्रोप्रिएट आंसर तो सही हो गया। अगला जो है उसमें क्या दिया हुआ है ये देखते हैं। ब्लैंक टू में क्या आएगा, एट, इन, फॉर, आउट। अभी यहाँ पर जो लास्ट वर्ड है वो रूल्स है। रूल्स के साथ क्या आएगा, rules at, rules in, rules for, rules out. Phrasal verb use किया गया है ना, फ्रेजल वर्ब का यहाँ पर यूज किया गया है, ठीक है। ये देखिए अभी फ्रेजल वर्ब में रूल के साथ क्या आएगा, rule at, rule in, rule for, rule out, है ना। क्या देखो कॉन्टेक्स्ट को समझो। An appropriate action taken on time to rectify an error, error ठीक करने के लिए, rules dash the possibility of accumulation. क्या रूल करता है? पॉसिबिलिटी ऑफ एक्यूमुलेशन मतलब जमा होना, of such errors and future dash. तो वो रूल आउट करता है, है ना। रूल आउट जो है एक फ्रेजल वर्ब हुआ आपका। रूल आउट करना यानी कि किसी चीज को नल एंड वॉइड करना, है ना, नल एंड वॉइड करना, या फिर कैंसिल करना, है ना, या खारिज करना जिसको कहते हैं, या हटाना, है ना, एग्जिट करना, एलिमिनेट करना, एलिमिनेट करना, है ना, बिल्कुल हटा देना, तो रूल आउट करना होता है, एग्जिट करना, डिलीट करना, है ना। तो ये यहाँ पर क्या आ जाएगा, रूल्स आउट। रूल इन नहीं होगा, रूल एट नहीं होगा, फॉर नहीं होगा, आउट आपका आंसर होगा। रूल्स आउट, ये रूल आउट करता है, खारिज करता है पॉसिबिलिटी को। कौन सी पॉसिबिलिटी को? ऑफ एक्यूमुलेशन। एक्यूमुलेशन यानी जमा होना किसी चीज का, किसका? ऑफ सच एरर्स, जो गलतियां हो, है ना, such errors and future dash. क्या क्या चीजें सेव करेगा भाई? एंड फ्यूचर डैश। तो इस डैश में क्या आएगा जल्दी से बताएंगे सारे के सारे आप, है ना, पूरा मैं नहीं बताने वाले आप लोगों को। फ्यूचर फैसिलिटीज की बात कर रहा है, फ्यूचर क्वालिटीज की बात कर रहा है, फ्यूचर एडवांटेजेस की बात कर रहा है, फ्यूचर डैमेजेस की बात कर रहा है। क्वेश्चन को पढ़ो फिर से, उस लाइन को फिर से पढ़ो और आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे क्या बोला गया है। उस लाइन को फिर से पढ़िए।
एक बारी ध्यान से देखें, एक बार फिर से पढ़ें। देखो, a stitch in time saves nine, the wise saying suggests that an appropriate action, जो ये फोर्थ आया था, appropriate action taken on time to rectify an error rules out, rule out करता है, किस चीज को रूल आउट करता है? द पॉसिबिलिटी की जो संभावना हो सकती है of accumulation of such errors. यहाँ पे ध्यान से देखो, एरर्स बोला है, गलतियों की बात किया है, तो गलतियां कभी पॉजिटिव तो नहीं होंगी ना, गलतियों की बात किया है, एंड लगाया है, एंड यानी कंजंक्शन, एंड से जुड़ा हुआ, एंड से अगर दो शब्द जुड़ रहे हैं, दोनों शब्द एक ही क्वालिटी के, एक ही कैटेगरी के होते हैं। अगर एंड के पहले कुछ नेगेटिव है, एंड के बाद भी कुछ नेगेटिव होगा। Such errors and future facility negative हुआ क्या? नहीं। क्वालिटी नेगेटिव हुआ क्या? ये भी नहीं हुआ। एडवांटेज नेगेटिव हुआ क्या? नहीं। फ्यूचर में होने वाले हार्म की बात कर रहे हैं, डैमेजेस की बात कर रहे हैं, तो ये उन पॉसिबिलिटी को खारिज करता है जिसमें फ्यूचर डैमेज हो सकता है या फिर ऐसी गलतियों का एक्यूमुलेशन खराब कर सकता है आपका फ्यूचर, है ना। तो कोई भी नेगेटिव बात बोल रहा है, देखो ध्यान से, कॉन्सेप्ट क्या हुआ, पहले तो हमको पढ़कर समझ में आया, दूसरा एक लॉजिक है कि एंड मतलब कंजंक्शन, कंजंक्शन अगर लगा है तो कंजंक्शन से जुड़े हुए दो शब्द जो होंगे वो सेम क्वालिटी के होंगे, सेम कैटेगरी के होंगे। एंड के पहले अगर आपने एक पॉजिटिव वर्ड बोला, एंड के बाद भी पॉजिटिव वर्ड होगा। एंड के पहले अगर आपने नेगेटिव वर्ड बोला है तो एंड के बाद भी एक नेगेटिव वर्ड आएगा। यहाँ पर वही था, एरर्स है, गलतियां हैं, उसके बाद में क्या आ गया, उसके बाद में आपका आ गया यहाँ पे फ्यूचर डैमेजेस। ठीक है, चलिए, wisdom therefore lies in correcting the errors, इसलिए जो बुद्धिमत्ता है या बुद्धिमानी है वो किस चीज में है, देयरफॉर लाइज किस चीज में है, in correcting the errors, error को करेक्ट करना एज सून एज, जितनी जल्दी, है ना, एज सून एज कब लगाते हैं, जितनी जल्दी क्या हो, जितनी जल्दी, as soon as it is dash, it is क्या, अभी यहाँ पे इसके बाद क्या आने वाला है, देखो as soon as it is dash, मतलब जितनी जल्दी पता चल जाए गलतियों का उतनी जल्दी उसको ठीक करना चाहिए, कुछ ऐसा ही बोला जा रहा है अगर हम इसको ट्रांसलेट करें तो। As soon as it is क्या, इन्वेंटेड, डिस्कवर्ड, मैनेज्ड या प्रपोज्ड, क्या हो जाएगा आंसर, क्या इसका आंसर हो जाएगा भाई, जल्दी से बताएंगे। अभी देखो क्या बोल रहा है, तो इसीलिए बुद्धिमानी किस बात में है, wisdom therefore lies in correcting, correcting the errors as soon as, जितनी ही जल्दी वो क्या होते हैं, it is what, it is invented, it is discovered, it is managed या प्रपोज। मैनेज करना, प्रपोज करना बिल्कुल नहीं होगा। इन्वेंट करते हैं क्या एरर को? नहीं, जैसे ही पाया गया अरे भाई यहाँ पे गड़बड़ है, इसको फटाक से ठीक करो, उसको छोड़ो मत, है ना, उसको वहीं पे ठीक करो, क्योंकि इग्नोर किया तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो wisdom therefore lies in correcting errors as soon as it is discovered.
ठीक है, as soon as it is discovered, जैसे ही उसको डिस्कवर किया जाता है, ठीक है। अब देखते हैं, there is no point in allowing the dash to grow and then take hasty actions to set things right, है ना। यहां पर ध्यान से देखो क्या आंसर आएगा भाई, क्या आंसर आना चाहिए ये देखेंगे। क्या बोला गया है, and there is no point in allowing the dash, है ना। क्या अलाउ करने की बात बोल रहा है, allowing the dash, allowing parody, remedy, melody and malady. ध्यान से देखो, ये तो सारा राइमिंग हो गया है ना। अब यहाँ पर कंफ्यूजन हो रही क्या? नहीं होगी, थोड़ा सा ध्यान से ऑप्शन को एलिमिनेट करो, आंसर मिल जाएगा। देयर इज नो पॉइंट, तो इसीलिए ऐसा there is no point in allowing the dash, कि हम अलाउ करें, किस चीज को अलाउ करें, डैश टू ग्रो, किस चीज को ग्रो करने की बात कर रहे हैं, एंड then take hasty, मतलब पहले तो गलती करो, फिर गलती को इग्नोर करो और उसके बाद में फिर you know, uh, wait करो कि वो बढ़ जाए और फिर हेस्टी एक्शंस लो। हेस्टी एक्शंस क्या होता है, मतलब बहुत ही हड़बड़ी में लिए हुए एक्शंस, है ना। And to set things right, कि अभी आप पहले ही समझ गए होते, वो कर लिया होता तो ये चीजें नहीं होती। अब अचानक से आप हड़बड़ी में कोई चीज करोगे, हेस्ट में कोई चीज करोगे तो क्या होगा, उसमें तो गड़बड़ होनी ही होनी है। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए कायदे से, पैरोडी, रेमेडी क्या होता है, there is no point in allowing the remedy बोलेंगे क्या, रेमेडी तो दवा है ना, समाधान दवा होती है, तो रेमेडी तो होगा नहीं। पैरोडी किसको बोलते हैं, पैरोडी जो है जैसे you know वो होता है एक, एक डुप्लीकेट या एक मिमिक करने का तरीका किस चीज का, आ, एक फनी वे पे प्रेजेंट करना किसी पीस ऑफ आर्ट को, किसी पोएम को, किसी गाने को, किसी ड्रामा को, है ना, किसी चीज को एक ऐसे वे पे प्रमोट, ऐसे वे पे जो है लेकर आना जो कि फनी हो, है ना, डुप्लीकेट करना या मिमिक करना जो कि फनी हो, तो वो पैरोडी होता है। तो पैरोडी आपका आंसर तो होगा नहीं यहाँ पे, है ना। है मेलोडी, तो यहाँ पे हम अच्छी बात तो कर नहीं रहे हैं ना कि धुन की या गीत की, संगीत की बात तो हो नहीं रही है यहाँ पर, ये तो आएगा नहीं। बचा क्या आपके पास में, मेलोडी, है ना। There is no point in allowing the malady, a difficult situation, a problematic situation, क्या हो जाएगा, अ प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन, है ना। ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन की बात की जा रही है, कोई डिफिकल्ट सिचुएशन, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन की बात की जा रही है कि ऐसी फिर there is no point in allowing a difficult और प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन टू ग्रो। वही एक सिचुएशन है जो प्रॉब्लमेटिक है, जिसमें एरर है, गलती है, उसको ग्रो करना, अलाउ करना तो गलत बात है, एंड उसके बाद में फटाफट से हेस्टी एक्शंस लेना टू सेट थिंग्स राइट, ये तो और भी गलत हो जाएगा, है ना। तो ये यहाँ पर क्या फिट हुआ, फोर्थ आया। थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है ये, है ना, कि ये जो आपका ये तीनों हट गए, पैरोडी, रेमेडी एंड मेलोडी दोनों हट गया, वहां पे आया मैल। मैल से वैसे भी स्टार्ट होने वाले शब्द जो होते हैं वो थोड़े बच्चे जो है रह जाएंगे, सुनेंगे, है ना। बट जब क्लोज टेस्ट की बात आती है या रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, है ना, तो आ, ये एक you know आपको बताने का एक वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, इस तरह का पैटर्न आता है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको भी अपनी तैयारी जो है उसी डायरेक्शन में रखनी है। बात समझ में, कितने लोगों का ये पांच में से पांच सही हुआ मुझे कमेंट में बताएंगे सारे के सारे, ठीक है। बहुत ही बढ़िया सा स्टेटमेंट था ये, बहुत ही बढ़िया अमेजिंग था, है ना, मुझे तो बड़ा अच्छा लगा ये जो पैराग्राफ था, ठीक है जी। सो मुझे कमेंट में बताएंगे आप लोग कि जितने लोगों का सही हुआ है पांच का पांच, ठीक है। ये हमने की कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, है ना। I hope आपको समझ में आया, लेवल का पता चला कि किस तरह का लेवल आपको अभी बीस इक्कीस के एग्जाम में पूछा गया है। अभी का जो एग्जाम होना है उसमें भी कुछ इस तरह से ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और उसी तरीके से अब जब हम पेपर सॉल्व करते हैं तो हमको पता चलता है कि ये हमारा वीक एरिया है, ये हमारा स्ट्रेंथ वाला एरिया है, ये फटाफट से बन रहा है, ये नहीं बन रहा। तो उन चीज़ों को एनालाइज करो और एनालाइज करने के बाद उन्हीं चीज़ों पर मेहनत ज़्यादा करो, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं मिलेगा आपको, है ना। इतनी ज़्यादा ह्यूमंगस अमाउंट में आपकी जो वैकेंसी आई है ये बार बार नहीं आएगी, है ना। तो आप ये सोचो कि ये ही मेरे पास मौका है जिसमें मेरे को बहुत अच्छे से करना है, अभी प्रूव करके दिखाना है, बहुत हो गया आप, है ना, बहुत सुन ली लोगों की, अब मुझे ये प्रूव करना है। और उसमें तो पूरी exampur की टीम आपके साथ में है। और अभी तो हम लेकर आए हैं दिवाली धमाका, दिवाली का सबसे बड़ा गिफ्ट और तोहफा आपके लिए वो है ये, है ना। दिवाली ऑफर है, दिवाली धमाका है। इसमें क्या धमाका हो रहा है भाई? कोई एक्सप्लोजन तो नहीं कर रहे हम। हम क्या कर रहे हैं, exampur के ऐप पे जितने भी कोर्सेस हैं, जितने भी पेड कोर्सेस हैं, उन सब पे आपको 75% का डिस्काउंट दे रहे हैं। आप समझ रहे हैं कितना बड़ा डिस्काउंट होता है, 75% का डिस्काउंट सारे कोर्सेज में मिलेगा आपको। सिर्फ कूपन कोड लगाना है दिवाली 75, है ना, दिवाली 75 बिना स्पेस के सारे कैपिटल में होंगे, ये वाला आपको लगाना है कूपन कोड, है ना। आप कूपन कोड कैसे लगाएंगे ये भी मैं बताती हूँ। तो मैं ये जान लीजिए कि ये सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल है 27 अक्टूबर तक। <clears throat> इसके बाद आपको ये नहीं मिलेगा, तो ऑफर है लिमिटेड टाइम तक, है ना। तो हरी अप, फटाफट से करो डाउनलोड। क्या करना है, exampur का एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, प्ले स्टोर पे जाइए, exampur लिखेंगे, आपको एप्लीकेशन दिख जाएगा, उसको इंस्टॉल करिए, रजिस्टर करिए अपने आप को। और अगर आपके पास में एप्लीकेशन ऑलरेडी है तो आपको क्या करना है, उसको अपडेट करना है, ठीक है। उसके बाद आप जैसे ही अपने आप को रजिस्टर कर लेते हैं, जैसे ही exampur फैमिली का हिस्सा आप बन जाते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, पेड बैच में जाना है, पेड कोर्स में जाना है। वहां पे जितने भी पेड कोर्सेस हैं आपको दिख जाएंगे। आप जो पेड कोर्स लेना चाहते हैं या आपके सगे संबंधी या सखा बंधु मित्र जो भी हैं, आपके रिलेटिव्स जो भी आपको पढ़ाई कर रहे हैं, है ना, और बहुत ज्यादा फीस अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा मौका है, है ना, कि उनको बताइए और उनको कहिए कि ये कोर्सेज जो हैं बिल्कुल आपको ऐसा नहीं कि कोर्सेज दो महीने के तीन महीने के एक एक साल के वैलिडिटी वाले कोर्सेज हैं हमारे पास में। तो आप फटाफट से क्या करिए, उनको ऑप्ट करिए, प्रोसेस आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद ये कूपन कोड लगाना है और जैसे ही आपने ये कूपन कोड लगाया आपको क्या हो जाएगा, वहां पे 75% का डिस्काउंट मिल जाएगा। समझ लीजिए एक हजार रुपए का कोई अगर कोर्स है, 75% का डिस्काउंट हो गया तो 250 में आपको वो कोर्स मिल रहा है।
और क्वालिटी टॉप नॉच रहेगी, ठीक है। ये हमारा वादा है और ऐसा आप जानते भी हैं हमारे बारे में, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, फटाफट से गाइस उठाओ फोन और जल्दी से ये हमारा जो दिवाली गिफ्ट है एक्सेप्ट कर लो, ठीक है। सो मिलेंगे अगली क्लास में, है ना। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। कैसा लगा सेशन कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा और क्लोज टेस्ट में कैसा आपका परफॉर्मेंस रहा ये भी मुझे बताइएगा। मिलेंगे कल की क्लास में फिर से सेम समय, सेम आप, सेम मैं और सेम चैनल, ठीक है। तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स आती रहें। Thank you so much, happy Diwali.